कटिंग तैयार किया था जेट प्लांट की और ये छोटे से ये पॉलीथीन में ये कार्डबोर्ड का ये डब्बा था छोटा सा, उसमें मैंने देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये मैंने कटिंग तैयार कर लिया है। और इसको मैं ये प्लास्टिक का मैंने ये पॉट बनाया है, उसमें मैं इसको लगाऊँगी। इसी तरह से आप अपने गार्डन में छोटे छोटे से किसी भी पॉट में, दही के डब्बे में या पॉलीथीन में किसी में भी आप कटिंग तैयार कर सकते हैं। और ये प्लास्टिक का एक डब्बा था मेरे पास में, इसको मैंने ये तैयार किया है और इसमें मैं कटिंग आज लगाऊँगी। ये मैंने कटिंग लगा लिया है, एक मैंने छोड़ दिया है क्योंकि यही काफ़ी है। और ये कुछ दिनों में बस इसकी आप पिंचिंग करते रहिए तो ये जेट प्लांट बहुत जल्दी इसकी ग्रोथ हो जाती है और ये बहुत जल्दी बुशी हो जाता है। ये समर सीज़न में बहुत अच्छी इसकी ग्रोथ होती है। बस इसको आप एक दो घंटे की धूप इसको ज़रूरी होती है जेट प्लांट को धूप में रखिए और आप इसको टाइम टू टाइम इसकी प्रूनिंग करते रहिए तो इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाती है। छोटी छोटी सी कटिंग भी आप अपने घर में छोटे छोटे से प्लांटर बना करके आप लगा सकते हैं और आपके गार्डन में इस तरह से बहुत सारे जेट प्लांट की कटिंग तैयार कर, कीजिए और प्लांट्स लगाइए।